Hello everyone, आप देख रहे हैं RankPlus the learning app. Dear all student, आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं अगेन बैक्टीरियोलॉजी का टॉपिक है। बैक्टीरियोलॉजी में जो अभी हम लोग पढ़ रहे हैं, पिछला क्लास हमने पढ़ा था वो पढ़ा था, या कंटिन्यूअस अभी हम लोग दो तीन क्लासेस से पढ़ रहे हैं, वो पढ़ रहे हैं हम लोग साल्मोनेला बैक्टीरिया के बारे में। साल्मोनेला बैक्टीरिया के बारे में Salmonella typhi as well as paratyphi दोनों के बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं। ऑलमोस्ट सारी चीजें कंप्लीट हो गई है। लास्ट की एक पार्ट जो था वो रिमेनिंग रह गया है, और रिमेनिंग में रह गया है laboratory diagnosis of the salmonella, यानी कि साल्मोनेला काउज क्या करता है सर, पैथोजेनेसिस पिछले क्लास में पढ़े थे, ये हमारे बॉडी में typhoid as well as paratyphoid fever create करता है। क्या क्या क्रिएट करता है? Typhoid and paratyphoid fever create करता है। ऐसे गैस्ट्रोएंटेराइटिस और सेप्टिसेमिया भी क्रिएट करता है, बट मोस्टली ये दो चीजें जो है वो सबसे ज्यादा प्रोमिनेंट है और हेडेक वाली पार्ट है। तो अब ये टाइफॉइड या पैराटाइफॉइड जो पैथोजेनिक कंडीशन होता है, क्रिएट होता है Salmonella typhi and Salmonella paratyphi bacteria से, तो उसकी लेबोरेटरी डायग्नोसिस कैसे करेंगे? सपोज that कोई पेशेंट को इन्फेक्शन हो गया तो लेबोरेटरी डायग्नोसिस कैसे किया जाएगा, उस बात को पढ़ेंगे आज के लेक्चर में। और इसमें एक और इंपॉर्टेंट पार्ट है जो कि Widal test यूज किया जाता है इसके लिए, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है कंपटीशन एग्जाम में भी, लेबोरेटरी में टेस्ट कैसे परफॉर्म किया जाता है उसके लिए भी, वो भी पढ़ाऊंगा, क्योंकि आप लोग कैसे डाइल्यूशन लगाना, कैसे टाइटर होता है, कैसे रिपोर्टिंग करते हैं, सब कुछ बताऊंगा बहुत ही डिटेल में। थोड़ा आवाज़ मेरी खराब है, आप लोगों को साउंड मुझे लगता है कि समझने इतना तो जा रहा होगा, तबीयत खराब है मेरी, स्वास्थ्य ठीक नहीं है, फिर भी पढ़ाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि आप लोगों को सिलेबस कवर करना मेरे लिए अति आवश्यक है। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए जो साल्मोनेला बैक्टीरिया है सर, या ऐसा कह सकते हैं इंटेरो बैक्टीरिया, चलिए अभी साल्मोनेला के बारे में बात करते हैं। साल्मोनेला बैक्टीरिया जो है, जो टाइफाइड एंड पैराटाइफाइड क्रिएट करता है, इसकी लेबोरेटरी डायग्नोसिस में चार चीजें इंक्लूड की गई हैं। कितने चीजें इंक्लूड की गई हैं sir? There are four things. कौन कौन सा? फर्स्ट वन है, चार प्रकार से इसके लेबोरेटरी डायग्नोसिस परफॉर्म किया जा सकता है, ये मैं बता रहा हूँ। सबसे फर्स्ट वन है isolation of bacilli. Isolation of bacilli, देखना बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है टॉपिक, ध्यान से सुनना और ध्यान से पढ़ना। सेकेंड वन आता है demonstration of, demonstration of antibody, antibody. Third one आता है demonstration of, demonstration of circulating antigen and fourth one आता है अदर टेस्ट, अदर टेस्ट। ये चार पैरामीटर जो हैं वो इंक्लूड किया गया है diagnosis, in the diagnosis of the salmonella infection. यदि आपको typhoid fever हो गया है या पैराटाइफॉइड फीवर हो गया है या साल्मोनेला टाइफी या पैराटाइफी बैक्टीरिया का इन्फेक्शन हो गया है, तो उसको आप चार प्रकार से डायग्नोस कर सकते हैं। फर्स्ट वन है isolation of bacilli. Salmonella bacteria क्या है? बैसिलाई ही तो है, ग्राम निगेटिव बैसिलाई है, मोटाइल है। ये सारी चीजें हमने पढ़ चुका है पार्ट वन और पार्ट टू में ही। तो सबसे पहले आप इस बैक्टीरिया को डिटेक्ट करके इसको पता लगा सकते हैं, डायग्नोसिस कर सकते हैं। दूसरा, इसकी एंटीबॉडी को डिटेक्ट करके, और इसी में हम लोग पढ़ते हैं Widal test के बारे में। इसी सेक्शन में हमारा कौन सा आता है sir? Widal test. According to you so important topic, according to me also. First and second के बारे में भी डिटेल में चर्चा करेंगे थोड़ी सी बाद में, थोड़ा सा आगे। अभी पहले मैं आपको बता देता हूँ थर्ड एंड फोर्थ के बारे में। थर्ड में डेमोन्स्ट्रेशन ऑफ सर्कुलेटिंग एंटीजन का मतलब है, जब इसके पहले वाला पार्ट पढ़ा रहा था antigenic property of the salmonella typhi, तो उसमें बताया था कि दो प्रकार के एंटीजन जो होते हैं साल्मोनेला की बहुत इंपॉर्टेंट होता है। एक होता है एंटीजन एच यानी कि एच एंटीजन, और दूसरा होता है O antigen, O antigen. H antigen को हम लोग कौन सा एंटीजन बोल रहे थे सर? फ्लैजेलर एंटीजन बोल रहे थे। और ओ एंटीजन को कौन सा एंटीजन बोल रहे थे? सोमैटिक एंटीजन बोल रहे थे। ठीक है, इन दोनों के बारे में डिटेल में चर्चा की है हमने पिछले क्लास में। यानी कि साल्मोनेला बैक्टीरिया के जब आपको इन्फेक्शन होगा तो साल्मोनेला बैक्टीरिया में फ्लैजिला पाया जाता है, उसके फ्लैजिला में जो एंटीजेनिक पार्ट होगा उसको बोलेंगे ओ एच एंटीजन, और जो उसके सेल वॉल में एंटीजन पाया जाता है उसको बोलते हैं सोमैटिक एंटीजन, ओ एंटीजन। तो यदि साल्मोनेला बैक्टीरिया में ये दोनों एंटीजन पाए जाते हैं और आपको भी साल्मोनेला बैक्टीरिया का इन्फेक्शन हो गया, तो आपको जाहिर सी बात है कि ब्लड स्ट्रीम में दोनों के दोनों एंटीजन प्रेजेंट होंगे, तो आप वो दोनों एंटीजन को भी डिटेक्ट करके इसको पता लगा सकते हैं कि आपको इसका इन्फेक्शन है कि नहीं। और इसका डिटेक्शन किस मेथड से किया जाता है? इसका डिटेक्शन जो है वो वाया the ELISA, ELISA के थ्रू आप इसका एंटीजन का डिटेक्शन कर सकते हैं। क्लियर है? Next one part in that of other test. Other test में दो टेस्ट इंक्लूड होता है। फर्स्ट वन आता है अदर टेस्ट में, वो है टीएलसी। क्या आता है सर? Total leucocyte count. जब आपको साल्मोनेला टाइफी का इन्फेक्शन होगा या पैराटाइफी का भी, तो इस कंडीशन में जो है आपकी बॉडी में ल्यूकोपेनिया देखने के लिए मिलेगा। Leukopenia with relative लिम्फोसाइटोसिस। लिम्फोसाइटोसिस मतलब ल्यूकोपेनिया मतलब क्या होता है? Decreasing count of the total leucocyte. आपके बॉडी में जो डब्ल्यूबीसी की काउंट होगी वो डिक्रीज हो जाएगी साल्मोनेला टाइफी के इन्फेक्शन का। क्यों हो जाएगी डिक्रीज, है ना ये रीजन? हालांकि आप ध्यान दिए होंगे पहले वाले क्लास में तो ही समझ में आ गया होगा, क्योंकि जब पिछला क्लास में बता रहा था पैथोजेनेसिस में कि साल्मोनेला टाइफी जो है हमारे कंटामिनेटेड फूड एंड वाटर के थ्रू आता है, इंटेस्टाइन में जाता है, इंटेस्टाइन की जो लाइनिंग होती है एपिथेलियल की लाइनिंग, उसको इन्वेड करता है और वहां पर इंटर करता है, पेनिट्रेट करता है इंटेस्टाइन में, और पेनिट्रेट करने के बाद वहां पर जो भी फेगोसाइटिक सेल होते हैं, चाहे वो मैक्रोफेज हो या न्यूट्रोफिल हो, वो उनको निगल लेता है। निगलने के बाद इंट्रासेलुलर किलिंग होती नहीं है, तो न्यूट्रोफिल जो है इन बैक्टीरिया को मार नहीं पाता है और न्यूट्रोफिल को ही वो मारना स्टार्ट कर देते हैं और अपने आप को संख्या बढ़ा लेते हैं और इस प्रकार वो ब्लड में चले जाते हैं। तो ये घटना सभी न्यूट्रोफिल के साथ होती है, सभी मैक्रोफेज के साथ होती है। तो धीरे धीरे क्या होता है, न्यूट्रोफिल की संख्या कम होने लगती है। तो संख्या कम होने लगेगी न्यूट्रोफिल के, तो धीरे धीरे आपके डब्ल्यूबीसी की काउंट कम होने लगेगी। लिम्फोसाइट ज्यादा एक्टिव हो जाता है, इसलिए लिम्फोसाइटोसिस आपको शो होने लगता है, ठीक है। तो <coughs> सॉरी, टीएलसी काउंट जो है आपको डाउन दिखेगा, डिक्रीज दिखेगा लिम्फोसाइटोसिस के साथ। दूसरा एक और टेस्ट अदर टेस्ट में यूज किया जाता है जिसको हम लोग बोलते हैं डायजो टेस्ट। डायजो टेस्ट ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, एमसीक्यू जिससे क्वेश्चन आया हुआ है कंपटीशन में। डायजो टेस्ट जो होता है एक्चुअल में ये यूरिन से परफॉर्म किया जाता है। किससे परफॉर्म किया जाता है मेरे छात्र? यूरिन से। किससे परफॉर्म होता है? Urine sample. इसमें सैंपल क्या लेते हैं? यूरिन सैंपल लेते हैं, ठीक है। यूरिन सैंपल एक्चुअल में जब आपके बॉडी में अगर टाइफॉइड या पैराटाइफॉइड का इन्फेक्शन है तो पांचवें दिन, fifth days and fourteenth days, उस ड्यूरिंग जब आपको टाइफॉइड का इन्फेक्शन होता है तो आपको बुखार आ रहा होता है, तो जब से इन्फेक्शन हुआ है आप तब से लेके पांचवें दिन और चौदहवें दिन, दोनों दिन जो है ये डायजो टेस्ट पॉजिटिव आता है और तब तक पॉजिटिव रहता है जब तक कि फीवर आना बंद नहीं हो जाता। तो इसको टेस्ट कैसे करेंगे? यूरिन सैंपल लेंगे, यूरिन सैंपल के साथ सेम वॉल्यूम में यूरिन और डायजो रिएजेंट ऐड करेंगे। यहाँ पे थोड़ा सा मिला बता देता हूं, equal volume, equal volume of urine and diazo reagent, diazo reagent दोनों को मिक्स करेंगे, मिक्स्ड वेल मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद उसमें क्या ऐड करेंगे सर? देखिए बड़ी इंपॉर्टेंट ये सारी चीजें हैं बच्चे, याद रखना। ऐड करेंगे thirty percent <coughs> sorry few drops of few drops of 30% ammonium hydroxide, ammonium hydroxide. Equal volume में यूरिन और डाइजो रिएजेंट को आपने एक टेस्ट ट्यूब में मिक्स किया। मिक्स करने के बाद उसमें कुछ ड्रॉप जो है 30% अमोनियम हाइड्रोक्साइड के ऐड कीजिए। ऐड करने के बाद मिक्स वेल, मिक्स्ड वेल अच्छे से मिलाइए और उसमें ऑब्जर्व कीजिए कि पिंक कलर का, पिंक कलर का फ्रॉथ क्रिएट हुआ होगा। फ्रॉथ का मतलब क्या होता है? झाग, फेन। देखिए कि अगर उसमें पिंक कलर का झाग उत्पन्न हो गया है तो समझ लीजिए कि डाइजो टेस्ट पॉजिटिव है। और यदि टेस्ट पॉजिटिव है, ये क्या इंडिकेट कर रहा है? अगर पिंक कलर का झाग, अ, क्रिएट हुआ है तो that means कि डाइजो टेस्ट जो है वो पॉजिटिव है। और यदि डाइजो टेस्ट पॉजिटिव आया that means कि आपको टाइफाइड का इन्फेक्शन है। ये फेब्राइल कंडीशन में जब आपको बुखार आ रहा होता है उस कंडीशन में ये ऑब्जर्व होता है। बड़ी इंपॉर्टेंट है कंपटीशन एग्जाम को लेकर। तो ये दो चीजें तो पढ़ लिया आपने, जान लिया, शायद इंपॉर्टेंट आपको भी लगे लेकिन है इंपॉर्टेंट मेरे अकॉर्डिंग, आप याद रखना। अब हमारा आज का ये दोनों टॉपिक खत्म हो गया, मेन टॉपिक आता है। सबसे फर्स्ट वन आता है आइसोलेशन ऑफ बैसिलाई, कि मतलब आप बैसिलाई जो ग्राम निगेटिव बैसिलाई है, Salmonella typhi gram negative bacilli जो है, उसका आइसोलेशन कैसे करेंगे, डिटेक्शन कैसे करेंगे। तो डिटेक्शन करने के लिए सबसे अच्छा मेथड होता है कल्चरिंग करना। डिटेक्शन करने के लिए सबसे बेस्ट मेथड क्या होता है सर, कि उसका आप कल्चर लगा दो बैक्टीरिया के कंडीशन में। <coughs> अगर आइसोलेशन करना, वायरस के कंडीशन में कल्टीवेशन करते हैं, बट बैक्टीरिया के कंडीशन में कल्चर करते हैं, तो कल्चर लगा दो। अब कल्चर लगाने के लिए different type of sample Salmonella typhi के या पैराटाइफी के इन्फेक्शन कंडीशन में लिया जाता है। ये डिपेंड करता है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बताने जा रहा हूं ये फैक्ट कंपटीशन एग्जाम के भी आपसे एकदम लिखते चलना। ये डिपेंड करता है कि आपको इन्फेक्शन है कितने दिन से, जितने दिन से इन्फेक्शन हुआ है उसके बिहाफ पे डिफरेंट टाइप ऑफ सैंपल लिया जाता है साल्मोनेला के इन्फेक्शन की कंडीशन में। स्टूल लिया जाता है, ब्लड लिया जाता है, कुछ Widal test किया जाता है। तो सबसे अच्छा मेथड है आइसोलेशन का कल्चर। अब क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्या बताने जा रहा था कि क्या आता है, क्वेश्चन ये आता है कि यदि किसी पेशेंट को साल्मोनेला का इन्फेक्शन है और उसका इन्फेक्शन फर्स्ट वीक में है तो कौन सा टेस्ट करेंगे तो सबसे बेस्ट पैरामीटर होगा। तो आइसोलेशन में सबसे पहले बताने जा रहा हूं कि कल्चर होता है। कल्चर में ध्यान से सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट, यदि किसी पेशेंट को अभी इन्फेक्शन हुआ है और इन्फेक्शन का फर्स्ट वीक ही चल रहा है, पहला सप्ताह चल रहा है, तो पहला सप्ताह में उसके बॉडी में सबसे सेंसिटिव टेस्ट होगा उसको बैसिलाई को आइसोलेट करने के लिए, वो होगा सर ब्लड कल्चर। कौन सा होगा सर? Blood culture. 90% पॉजिटिव आने के चांसेस होते हैं। क्यों होता है फर्स्ट वीक में ब्लड कल्चर, है ना रीजन?
पैथोजेनेसिस पढ़ा रहा था तो उसमें याद करो, थोड़ी देर पहले भी रिवाइज करवाया हूँ कि food, contaminated food and water से आता है हमारे इंटेस्टाइन में बैक्टीरिया, एपिथेलियम को पेनिट्रेट करता है, पेनिट्रेट करने के बाद न्यूट्रोफिल और <coughs> माइक्रोफेज के अंदर में जाता है, सेल के अंदर। उसके बाद सेमेट्रिक लिम्फ नोड के थ्रू होते हुए हमारे ब्लड सर्कुलेशन में चला जाता है बैक्टीरिया। तो ये सब कार काम होने में कितना दिन, लगभग तो पांच से छह दिन लग जाएगा, एक सप्ताह लग जाएगा। यानी पहला सप्ताह में बैक्टीरिया जो है इंटेस्टाइन से होते हुए उसका एम ही था ब्लड में पहुंचना, तो अभी आपके ब्लड में पहुंचा है पहले सप्ताह में। तो पहले सप्ताह में ब्लड में पहुंचा है तो ब्लड कल्चर करोगे तो सबसे ज्यादा पॉजिटिविटी शो होगी। तो इसीलिए फर्स्ट वीक में ब्लड कल्चर 90% सेंसिटिव होता है। यदि उस पेशेंट का इन्फेक्शन सेकेंड वीक में हो गया, <coughs> इन्फेक्शन जो है सेकेंड वीक तक पहुंच गया, तो सेकेंड वीक में जाने के बाद अब क्या होगा, वो जो बैक्टीरिया था पूरे आपकी बॉडी के हर एक ऑर्गन तक फैल गए, लीवर में, किडनी में, स्प्लीन में, बोन मैरो में, पूरे ब्लड में, गॉल ब्लैडर में, सब में बैक्टीरिया आपने मल्टीप्लिकेशन भी स्टार्ट कर दिया। तो इस कंडीशन में बैक्टीरिया के अगेंस्ट थोड़ा थोड़ा जो है एंटीबॉडी भी बनना स्टार्ट हो जाएगा। पहली बात ब्लड के अंदर। दूसरी कब हो रहा है, दूसरा सप्ताह में। दूसरी बात क्या होगी कि बैक्टीरिया इंटेस्टाइन में भी आया था, तो कुछ पेनिट्रेट कर रहा था, कुछ इंटेस्टाइन में ही रह गया, सब तो नहीं पेनिट्रेट कर गया होगा, तो बैक्टीरिया जो है कुछ इंटेस्टाइन में भी डेवलप होना स्टार्ट हो जाएगा, मल्टीप्लिकेशन स्टार्ट कर देगा। और कुछ जो ह्यूज अमाउंट में ब्लड में हो गया होगा, पिछले क्लास में बताया था, ब्लड में अगर हो गया होगा ह्यूज अमाउंट में प्रोड्यूस, तो वो लीवर के थ्रू गॉल ब्लैडर में पहुंच जाते हैं, और गॉल ब्लैडर में साल्मोनेला सबसे अच्छा ग्रो करता है। क्यों? क्योंकि वहां बाइल जूस प्रेजेंट होता है, पिछले क्लास में बताया था, क्योंकि बाइल जूस जो है उसके लिए कल्चर मीडिया का काम करता है, और वो बाइल जूस से फिर होते हुए इंटेस्टाइन में आ जाता है, और इंटेस्टाइन में आने के बाद आपके स्टूल के थ्रू बाहर आने लगेगा। क्षमा करते हैं, माफी मांगते हैं इस बात के लिए जो खांसी हो रही बीच बीच में। तो ये सब कहाँ हो रहा है, सेकेंड वीक में हो रहा है। यानी सेकेंड वीक में थोड़ा थोड़ा एंटीबॉडी भी प्रोडक्शन होने लगा ब्लड में, इंटेस्टाइन में आ गया तो स्टूल में भी निकलने लगा, और ब्लड में तो था ही। यानी कि थर्ड वीक में, फर्स्ट वीक में सबसे पहले ब्लड कल्चर ज्यादा सेंसिटिव था, सेकेंड वीक में ब्लड कल्चर की सेंसिटिविटी जो है वो 75% रहेगी, कुछ घटेगा। और गॉल ब्लैडर से होते हुए इंटेस्टाइन में आया था तो ह्यूज अमाउंट में फीसस में भी निकलेगा, यानी कि स्टूल कल्चर भी आप कर सकते हैं। इसीलिए फिसस कल्चर भी 50% सेंसिटिव हो जाता है। और थोड़ा अमाउंट में एंटीबॉडी प्रोडक्शन स्टार्ट हुआ था ब्लड में, इसलिए लो टाइटर में आपको Widal test भी प्रेजेंट होगा। लेकिन सेकेंड वीक में विडाल ज्यादा प्रेफर नहीं करते। सेकेंड वीक में ब्लड कल्चर की सेंसिटिविटी 75% होगी और फिसस कल्चर की, स्टूल कल्चर की सेंसिटिविटी फिफ्टी परसेंट होगी। अब आते हैं, यदि पेशेंट का इन्फेक्शन फर्स्ट वीक भी क्रॉस कर गया, सेकेंड वीक भी, थर्ड वीक पे आ गया। अब ये सब स्टूल कल्चर, फीसेस कल्चर के लिए क्या क्या मीडिया यूज करते हैं वो आपको इसके पहले वाले पार्ट में, कल्चर मीडिया वाले पार्ट में बता चुका हूँ, है ना। अब आते हैं थर्ड वीक में। अब देखिए ब्लड से बैक्टीरिया कम होने लगेगा। क्यों कम होने लगेगा? क्योंकि वो टारगेटेड ऑर्गन में पहुंच गया, पहली बात। दूसरी बात, दूसरी बात क्या होगी कि जो कल्चर गॉल ब्लैडर में बैक्टीरिया था वो इंटेस्टाइन में ह्यूज अमाउंट में एक्सक्रीट आउट होने लगा। और तीसरी बात क्या होगी कि जो ब्लड में बैक्टीरिया था उसके अगेंस्ट हमारा इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग अमाउंट में एंटीबॉडी प्रोड्यूस कर चुका होगा, क्योंकि अब पंद्रह दिन से इन्फेक्शन, बीस दिन से इन्फेक्शन हो गया, तो अब तो एंटीबॉडी प्रोडक्शन हो ही गया होगा। यानी थर्ड वीक में <coughs> अगर हम लोग ब्लड से डिटेक्ट करना चाहें तो ब्लड में ह्यूज अमाउंट में डिटेक्ट नहीं होगा बैक्टीरिया। हाँ, ब्लड के सीरम में उस बैक्टीरिया के अगेंस्ट एंटीबॉडी ह्यूज अमाउंट में होगा, क्योंकि अब इम्यून सिस्टम डिटेक्ट कर चुका है। तो थर्ड वीक में सबसे सेंसिटिव टेस्ट विडाल होगा, इसकी अस्सी से सौ परसेंट सेंसिटिविटी होगी। क्यों होगी? क्योंकि एंटीबॉडी ह्यूज अमाउंट में प्रोड्यूस हो चुका है। फीसेस में स्टूल के थ्रू बैक्टीरिया निकल रहा है अभी ह्यूज अमाउंट में, तो दूसरे जो सबसे ज्यादा पॉजिटिविटी रेट होगी वो स्टूल कल्चर की होगी अस्सी परसेंट, और ब्लड कल्चर की जो है वो थर्ड नंबर पे हो जाएगा सिक्सटी परसेंट। बैक्टीरिया रहेगा ब्लड में, ऐसा नहीं कि डिटेक्ट नहीं होगा। तो क्वेश्चन ये बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है कि कौन से वीक में अगर साल्मोनेला का इन्फेक्शन है तो कौन सा टेस्ट यूज किया जाएगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हमेशा से इसको जो है ये मेमोराइज कर लो, याद कर लो, कॉम्पिटिशन एग्जाम में आनी आनी है क्वेश्चन। और याद करने का बहुत सिंपल फॉर्मूला जो एक्सप्लेन किया अगर उसको दिमाग में बैठा लिया तो याद रहेगा। फर्स्ट वीक में ब्लड में जाएगा तो ब्लड कल्चर सबसे सेंसिटिविटी, सेकेंड वीक में ब्लड में रहेगा ही, स्टूल में भी जाने लगेगा तो ब्लड में 75% हो जाएगा और स्टूल में 50%। थोड़ा थोड़ा एंटीबॉडी प्रोड्यूस होना होगा, जैसे सेकेंड वीक में लो टाइटर में विडाल भी पॉजिटिव आएगा, लेकिन विडाल फिर भी ज्यादा नहीं। हाँ, थर्ड वीक जैसे ही आएगा तो विडाल सबसे ज्यादा सेंसिटिव हो जाएगा, स्टूल कल्चर दूसरे नंबर पर सेंसिटिव हो जाएगा और ब्लड कल्चर तीसरे नंबर पर हो जाएगा। बस इतना ही सब तो याद रखना है। तो it was the first parameter, isolation of the bacilli. Hope so ये बात आपको समझ में आई होगी, आनी चाहिए। नेक्स्ट वन आता है second parameter, isolation of bacilli हमने पढ़ लिया। अब कल्चर करेंगे, जो जो मीडिया पढ़ाया हूं वो सारे मीडिया में कल्चर यूज करेंगे। कल्चर करने के बाद बैक्टीरिया को ग्राम स्टेन करेंगे, ग्राम स्टेन करने के बाद बायोकेमिकल लगाएंगे, बायोकेमिकल लगाने के बाद एएसटी लगाएंगे, फिर रिपोर्टिंग करेंगे। यही होता है ना आइसोलेशन में।
तो हमारा ये जो पार्ट फर्स्ट है isolation of bacilli, demonstration of circulating antigen and other test, ये तीन कंप्लीट हो गया। Now is second part, demonstration of antibody. Second part भी देखते हैं सर, ये तो सबसे इंपॉर्टेंट है इस, इस क्लास का। Widal test, demonstration of antibody का मतलब कि जो थर्ड वीक में बैक्टीरिया के अगेंस्ट एंटीबॉडी बनना स्टार्ट हुआ था, उसी एंटीबॉडी को अब डिटेक्ट करेंगे। और वो एंटीबॉडी डिटेक्ट कैसे होता है? Widal test के थ्रू होता है। Widal test क्या है sir? Widal test it is an example of the agglutination reaction. ये क्या है sir? It is an example of agglutination, it is an example of agglutination reaction. Immunology में आपको पढ़ाया हूं ना, एंटीजन एंटीबॉडी का रिएक्शन कई टाइप के होते हैं, एग्लूटिनेशन रिएक्शन है, फ्लोकुलेशन रिएक्शन है, सेडिमेंटेशन है, कई तरह के हमने रिएक्शन पढ़ा है, उसमें एग्लूटिनेशन भी पढ़ा है। एग्लूटिनेशन क्या होता है? It is an reaction between the antigen और antibody and show the visible clumps. ये एक एग्लूटिनेशन क्या होता है? एक रिएक्शन होता है एंटीजन और एंटीबॉडी के बीच में, और रिएक्शन होने के बाद विजिबल क्लम्प शो करता है, उसको हम लोग एग्लूटिनेशन रिएक्शन कहते हैं। और भी डिटेल में चर्चा है जो हम लोग इम्यूनोलॉजी में पढ़े हैं। आज हम लोग डिस्कशन करेंगे Widal test की। तो Widal test भी क्या है? ये भी एक एंटीजन और एंटीबॉडी का ही रिएक्शन है। अब कौन सा एंटीजन एंटीबॉडी का? एक्चुअल में साल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया के बॉडी में कौन कौन सा एंटीजन पाया जाता है, शुरू में ही बताया और इसके पहले वाले क्लास में भी पढ़ाया हूं। जस्ट देखिए, एच और ओ दो एंटीजन पाए जाते हैं, यानी कि साल्मोनेला का अगर इन्फेक्शन हुआ है किसी पेशेंट को तो उसके बॉडी में दो एंटीजन होगा। कौन कौन सा एंटीजन होगा? Antigen H as well as antigen O. H antigen को क्या बोलते हैं? फ्लैजिलर एंटीजन। फ्लैजिलर एंटीजन हमेशा याद रखो। और वो एंटीजन को क्या बोलते हैं? हमेशा रिवाइज करते चलो जो जो बातें आती है, सोमैटिक एंटीजन। ठीक, तो ये बैक्टीरिया जब इंटर किया था ये दो एंटीजन के साथ, तो बैक्टीरिया के इन्फेक्शन के थर्ड वीक में एंटीबॉडी बनना स्टार्ट हो जाएगा। अभी ये बात हम लोग समझ रहे थे ना, यहाँ पर थर्ड वीक में एंटीबॉडी बनना स्टार्ट हो जाएगा। तो एंटीबॉडी किसके अगेंस्ट बनेगा? एंटीबॉडी बनेगा इन्हीं दोनों के अगेंस्ट। यानी कि हम लोग Widal test में डिटेक्ट क्या करते हैं सर? Widal test में डिटेक्ट करते हैं एग्लूटिनिन, एग्लूटिनिन, ये कलर शायद नहीं दिख रहा होगा। Widal test में हम लोग डिटेक्ट करते हैं agglutinin H and O. Agglutinin क्या होता है सर? एंटीबॉडी को हम लोग बोलते हैं एग्लूटिनिन।
इतनी सी बातें तो पढ़ाया और समझाया हूं आपको इम्यूनोलॉजी में। एंटीजन को एग्लूटिनोजन कहते हैं, एंटीबॉडी को एग्लूटिनिन कहते हैं। तो ये दोनों एंटीजन जो साल्मोनेला में प्रेजेंट था, इसके अगेंस्ट जो एंटीबॉडी बनेगा, तो इनके अगेंस्ट ही एंटीबॉडी बनेगा, यानी कि anti H and anti O antibody बनेगा, आपका इम्यून सिस्टम बनाएगा। तो हम लोग Widal test में बस यही दोनों एंटीबॉडी को डिटेक्ट करते हैं, antibody H and antibody O को। और यूज क्या करते हैं, यूज करते हैं एंटीसीरा, यानी इनके अगेंस्ट एक कमर्शियल एंटीजन यूज करते हैं, और उस कमर्शियल एंटीजन जो बाजार से खरीद कर लाते हैं इससे मिक्स कर देते हैं। अगर सीरम में सैंपल, इसमें क्या लिया जाता है, सीरम लिया जाता है, क्योंकि एंटीबॉडी डिटेक्ट करना है ना। यदि सीरम में ये दोनों में से कोई भी एंटीबॉडी रहता है प्रेजेंट तो रिएक्शन कर जाता है और हमें एग्लूटिनेशन शो कर देता है, और वही हम लोग दिखा देते हैं पॉजिटिव है कि नेगेटिव है। अब बहुत सारा सिनारियो है Widal test में, उसको समझना आपको जरूरी है। एच और ओ के बारे में तो पता चल गया, ठीक है सर, इतनी सी बात हमें समझ में आ गई। अब एक्चुअल में ये जो एच और ओ एंटीबॉडी है वो मैंने क्या बताया कि थर्ड वीक में बनना स्टार्ट होता है। तो फर्स्ट और वीक सेकेंड वीक में अगर आप Widal test करेंगे तो पॉजिटिव नहीं आएगा। तो अब हम मैं अगर आपको बताऊं कि तो आपको पता कैसे चलेगा कि पेशेंट का थर्ड वीक चल रहा है कि सेकंड वीक चल रहा है, पता तो नहीं है ना, आपके पास तो अननोन पेशेंट आएगा। तो इसीलिए कहा जाता है कि Widal test कभी कभी इनसेंसिटिव टेस्ट हो जाता है, लेकिन इसको सेंसिटिव बनाने के लिए आप क्या कर सकते हैं, कम से कम दो सैंपल लेके पेशेंट को टेस्ट कीजिए। एक जो आज आपने किया, अगर आज नेगेटिव आ गया तो आज से after to seven to ten days, after seven to seven to ten days, after seven to ten days another sample लीजिए, क्योंकि अगर आज उसका चार पांच दिन भी हुआ होगा तो आठ दिन बाद हमने लिया तो आठ पांच तेरह हो जाएगा ना, लगभग दो वीक तो समाप्त हो जाएगा। तो दस दिन के बाद तो लगभग बनना स्टार्ट ही हो जाता है, बारह दिन के बाद एंटीबॉडी, तो उस समय फिर पॉजिटिव आ जाएगा अगर अभी फॉल्स नेगेटिव होगा तो। उसको सेंसिटिव बनाने के लिए दो सैंपल जरूर कीजिए आप विडाल के लिए, और यदि पहले में पॉजिटिव आ गया तब तो कोई दिक्कत ही नहीं है, कल्चर वल्चर करके कंफर्म करिए, ठीक है सर। इतनी सी बात आप विडाल में याद रखना। इसके बाद एक और आपको बात बताने जा रहा हूं, समझिए, बड़ा इंपॉर्टेंट है, टाइटर वाइटर लगाना तो है ही सर इंपॉर्टेंट, वो तो जानना जरूरी है ही। थोड़ा सा एक रिपोर्ट आपको बना के दिखा देता हूं। इधर लिखा हुआ रहता है one is to twenty, one is to forty, one is to eighty, one is to one sixty, one is to three twenty. इधर लिखा हुआ रहता है typhi O, typhi H, typhi A H and typhi B H. यही ऐसा ही रिपोर्ट रहता है ना यहाँ पर। जी हाँ सर, ऐसा ही कुछ रिपोर्ट रहता है। इधर में अब जो है किसी में पॉजिटिव आया हुआ होगा, किसी में निगेटिव होगा, किसी में पॉजिटिव होगा, किसी में पूरा पूरा निगेटिव होगा, किसी में पूरा का पूरा निगेटिव होगा या पॉजिटिव भी हो सकता है। ऐसा ही रिपोर्ट रहता है टाइफाइड की। अब आपको ये नहीं पता चलता है रिपोर्ट देखेंगे कैसे, आपको ये भी नहीं पता चलता है कि ये सब है क्या, और ये भी नहीं पता चलता है कि ये सब क्या है और ये सब आया कैसे। सब कुछ डिटेल में जान लेंगे इस क्लास में। सबसे फर्स्ट में जानते हैं कि ये सब है क्या। देखिए अभी जस्ट मैंने क्या बताया कि Widal test हम लोग एंटीजन और एंटीबॉडी के रिएक्शन करवाने करते हैं। Widal test मेनली जो है हम लोग यूज क्यों करते हैं, साल्मोनेला बैक्टीरिया के अगेंस्ट, साल्मोनेला बैक्टीरिया के एंटीजन के अगेंस्ट जो एंटीबॉडी फॉर्मेशन हुआ है उस एंटीबॉडी को डिटेक्ट करने के लिए, यानी कि एंटीबॉडी एच एंड ओ को हम लोग डिटेक्ट करते हैं। ठीक है, ये हम लोग डिटेक्ट करते हैं। ठीक, अब साल्मोनेला में मैंने आपको क्या बताया कि दो साल्मोनेला होते हैं, एक होता है साल्मोनेला टाइफी और एक होता है साल्मोनेला पैराटाइफी। इसको मैं पढ़ाया हूं आपको इसके पहले वाले क्लास में, पैराटाइफी। ठीक है, साल्मोनेला टाइफी में भी एच एंड ओ दोनों एंटीजन एंटीबॉडी डिटेक्ट करेंगे, क्योंकि हम लोग डिटेक्ट ही कर रहे हैं antibody H and O. Clear, यही अभी बताया। इसी तरीके से साल्मोनेला पैराटाइफी में भी हम लोग एच एंड ओ दोनों डिटेक्ट करते हैं, बट बट ध्यान से सुनिए, साल्मोनेला पैराटाइफी के कंडीशन में जो है ओ एंटीजन स्पेसिफिक एंटीजन नहीं होता है, केवल एच एंटीजन स्पेसिफिक होता है। क्यों? क्योंकि ओ एंटीजन जो है साल्मोनेला टाइफी वाले से रिएक्शन कर देता है। फिर से एक बार रिपीट करता हूं, हम लोग डिटेक्ट क्या कर रहे हैं, एच और ओ एंटीबॉडी, दो प्रकार का साल्मोनेला है, टाइफी एंड पैराटाइफी। तो साल्मोनेला टाइफी में एच एंड ओ दोनों एंटीबॉडी डिटेक्ट किए, साल्मोनेला पैराटाइफी में भी दोनों डिटेक्ट करना चाहिए था, लेकिन पैराटाइफी में केवल एच वाला ही डिटेक्ट करते हैं, क्योंकि ओ वाला जो है वो क्रॉस रिएक्ट क्रॉस रिएक्शन कर जाता है टाइफी वाले से ही। ठीक है, तो साल्मोनेला पैराटाइफी के कंडीशन में केवल हम लोग क्या डिटेक्ट करते हैं, एच। अब साल्मोनेला पैराटाइफी तीन टाइप का होता है, पहले वाले क्लास में जाने हैं, salmonella paratyphi A, B and C. हमारे इंडिया में प्रोमिनेंटली दो प्रकार के इन्फेक्शन होते हैं, एक तो साल्मोनेला टाइफी का और एक साल्मोनेला पैराटाइफी ए का। लेकिन अब कहीं कहीं पैराटाइफी बी का भी इन्फेक्शन देखने के लिए मिल जाता है, सी का नहीं मिलता है। सी जो है सेप्टिसीमिया क्रिएट करता है मोस्टली, और हमारे इंडिया में नहीं है। तो इसीलिए पैराटाइफी में जो है सर हम लोग पैराटाइफी ए और पैराटाइफी बी, ए दोनों को डिटेक्ट करते हैं। और इन दोनों में भी किसका एंटीबॉडी डिटेक्ट करते हैं? केवल एच एंटीबॉडी डिटेक्ट करते हैं। इसीलिए ए वाला पैराटाइफी ए वाला हो जाता है A H, paratyphi A H antibody और पैराटाइफी बी एच एंटीबॉडी। बस अब यही वाला चीज यहाँ लिखा हुआ, जरा इस पार्ट को आपको क्लियर कर देता हूँ दो सेकंड के अंदर। सबसे पहले टाइफॉइड में हम लोग एच और ओ दोनों डिटेक्ट कर रहे थे, तो साल्मोनेला टाइफी ए ओ है, साल्मोनेला टाइफी एच है। ये जो है सर ऊपर वाला साल्मोनेला टाइफी है और नीचे वाला जो है सर साल्मोनेला पैराटाइफी है। पैराटाइफी में हम लोग एच और बी एच, एच और बी एच दोनों को डिटेक्ट करते हैं। तो टाइफॉइड के रिपोर्ट में ये चीज आपको क्लियर हुई, ठीक। ये टाइटर कैसे आता है और ये पॉजिटिव कैसे शो होता है, आगे भी आपको प्रोसीजर में बताने जा रहा हूं, ठीक है। प्रोसीजर पे आने से पहले आपको बताना चाहूंगा कि हम लोगों को साल्मोनेला सॉरी Widal test अगर करनी है तो उसके लिए हमें कुछ चीजों की जरूरत पड़ती है। सबसे पहले आपको विडाल किट की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। विडाल किट में होता क्या है, एक ऐसा स्लाइड होगा, एक ऐसा बॉक्स होगा, बॉक्स के अंदर एक लिटरेचर का पेपर होगा और उसमें जो है इस प्रकार के छह रिएजेंट होंगे। कितने? छह। एक तो होगा, देखो यहाँ पे एच एंटीबॉडी है, ओ एंटीबॉडी है, मतलब ये साल्मोनेला टाइफी के लिए है, ठीक। और एक यहाँ पे एच और यहाँ है बी एच, मतलब ये दोनों है पैराटाइफी के लिए। और दो और होगा ऐसा ही, उसमें क्या होगा सर, एक लिखा हुआ होगा पॉजिटिव कंट्रोल, पॉजिटिव कंट्रोल, और एक लिखा हुआ होगा निगेटिव कंट्रोल। ये दोनों क्या काम करते हैं, कंट्रोल का। मतलब ये दोनों जो है ये रिएजेंट को चेक करके बताते हैं कि ये रिएजेंट सही है कि खराब हो गया। छह इसमें इस प्रकार के आपको दिखेगा डब्बा, ठीक। दूसरा आपको रिक्वायरमेंट पड़ेगा सीरम का, और तीसरा रिक्वायरमेंट आपको पड़ेगा नॉर्मल सलाइन की, फोर्थ रिक्वायरमेंट आपको पड़ेगी टेस्ट ट्यूब की, फिफ्थ रिक्वायरमेंट पड़ेगी आपको पिपेट की। छोटा छोटा रिक्वायरमेंट आपको पड़ेगा। प्रोसीजर स्टार्ट करने से पहले आपको कंपटीशन एग्जाम के एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने जा रहा हूँ। ऐसे प्रोसीजर तो नॉर्मल जो भाषा में हम लोग यूज करते हैं करते हैं वही करूंगा, बताऊंगा, लेकिन कभी-कभी आपको एमसीक्यूज में पूछ दिया जाएगा कि Widal test परफॉर्म करने के लिए कौन सा टेस्ट ट्यूब यूज किया जाता है। जैसे ईएसआर और पैक्ड सेल वॉल्यूम को परफॉर्म करने के लिए टेस्ट ट्यूब यूज किया जाता है ना, Westergren tube and Wintrobe's tube. उसी तरीके से शायद आपने जानते हैं या नहीं जानते हैं, लेकिन इस बात को जान लीजिए कि Widal test को परफॉर्म करने के लिए भी टेस्ट ट्यूब, एक स्पेशल टेस्ट ट्यूब को यूज करते हैं।
हालांकि हम लोग नॉर्मल रूटीन लेबोरेटरी में यूज नहीं करते हैं, लेकिन थ्योरी में पढ़ना है और क्वेश्चन आता भी है, तो कौन कौन से यूज करते हैं। अब यहाँ पे हम लोग एंटीबॉडी दो प्रकार के डिटेक्ट कर रहे हैं, एक ओ एंटीबॉडी और एक एच एंटीबॉडी, यही डिटेक्ट कर रहे हैं ना। ओ एंटीबॉडी को बोलेंगे flagellar antibody, sorry H antibody को बोलेंगे फ्लैजलर एंटीबॉडी, ओ एंटीबॉडी को बोलेंगे सोमैटिक एंटीबॉडी। तो यदि आपको Widal test में ओ एंटीबॉडी डिटेक्ट करना हो तो उसके लिए जो टेस्ट ट्यूब यूज करेंगे उसको बोलेंगे ड्रेयर्स ट्यूब। क्या बोला जाता है उसको? Dreyer's tube, D R Y E R apostrophe S. Dreyer's tube जो है वो किसके लिए यूज किया जाता है? Detection for the H antibody. किसके लिए? एच एंटीबॉडी को डिटेक्शन के लिए। कौन सा? Dreyer's tube. अब क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है कि एच एंटीबॉडी साल्मोनेला के कंडीशन में डिटेक्ट करने के लिए कौन सा ट्यूब यूज करते हैं? Dreyer's tube. Dreyer's tube की पहचान क्या होगी कि ये जो है बॉटम, बॉटम जो है इसका कॉनिकल शेप होता है, इस तरीके से देखो आप मुड़ा हुआ है, है ना, ये है ड्रेयर्स ट्यूब। और यदि ओ एंटीबॉडी को डिटेक्ट करना हो तो उसके लिए यूज किया जाता है फेलिक्स ट्यूब। इसको क्या बोला जाता है sir? Felix tube. Felix tube मतलब जो नॉर्मल टेस्ट ट्यूब यूज होता है हमारे लेबोरेटरी में, इसी को बोलते हैं फेलिक्स ट्यूब। ओ एंटीबॉडी एक, एक इसमें कौन सा डिटेक्ट होगा? ओ एंटीबॉडी, जिसको हम लोग बोलते हैं सोमैटिक एंटीबॉडी। क्लियर हुआ सर? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फैक्ट है, आपने नोट्स में लिख लेना। चलो आगे बढ़ते हैं। अब हम आते हैं Widal test पे, ठीक है। ये वाला सर सारी चीजें जो है आप ले लेना सर बड़े ही तरीके से, नहीं तो टेस्ट नहीं कर पाओगे। Widal test करने के लिए सबसे पहले आपको बताता हूं टेस्ट ट्यूब और स्लाइड दोनों से बताऊंगा, डाइल्यूशन भी प्रॉपर अमाउंट में लगाने के लिए बताऊंगा। एट फर्स्ट जब आपके पास सैंपल आएगा तो पहले डाइल्यूशन की बात नहीं आती है, सबसे पहले बात आती है कि आपको पता लगाना है कि उस पेशेंट को एक्चुअल में इंफेक्शन विडाल का, टाइफॉइड का है कि नहीं है, साल्मोनेला का है कि नहीं, नहीं है, पैराटाइफॉइड का है कि नहीं है। तो कैसे पता लगाएंगे? सबसे पहले जो ए वाला स्लाइड था इसी स्लाइड को यहां पर ले लो, ठीक है। हम लोग इसी स्लाइड को यहां पर ले लेते हैं, उठा पटा के रख लेते हैं, ठीक। इसमें इस तरीके की बनी हुई है ना सर, घर बनी हुई होगी, चार घर बना हुआ होगा, ठीक है। कितना घर बना हुआ होगा? चार। ऑल राइट, चार घर में बना हुआ में हम लोग क्या क्या यूज करते हैं? इधर में हम लोग यूज कर रहे हैं टाइफी के लिए, इधर किसके लिए? टाइफी के लिए, और इधर में यूज कर रहे हैं पैराटाइफी के लिए।
पैराटाइफी के लिए, ठीक है। यहाँ पर टाइफाइड का एच और यहाँ पर टाइफाइड का ओ, ठीक, यहाँ पैराटाइफाइड का एच और यहाँ पर पैराटाइफाइड का बी एच। अब बोलो दो को जो बच गया सो मियाँ मूर्ति, ये मियाँ मूर्ति यूज होंगे पॉजिटिव कंट्रोल के लिए as well as negative control के लिए। बताया ना, पॉजिटिव कंट्रोल निगेटिव कंट्रोल दोनों होंगे। पहले हम लोग पता लगा रहे हैं कि इधर उस पेशेंट को है इन्फेक्शन की नहीं है, टाइटर तो बाद में लगाएंगे, पहले तुम लोगों में से कोई प्रीलिम्स तो निकालो तब तो मेंस का एग्जाम दोगे। प्रीलिम्स ही नहीं निकला, पता चले प्रीलिम्स का तुम्हें पता ही नहीं, मेंस का तैयारी कर रहे हो, है ना। ठीक, क्या करना है टेस्ट में, कोई ज्यादा लफड़े वाली बात नहीं है। एक एक ड्रॉप जो है सर सब पे, आप एक एक ड्रॉप जो है सब पे सीरम डाल दो, ठीक है। किस पे? तीनों पे, तीनों पे नहीं, छह पे, सब पे डालो, सीरम डाल दिया, ठीक है। सीरम डालने के बाद अब आपको दूसरी बार क्या करनी है, एक एक ड्रॉप सब में रिएजेंट डालो। कौन कौन सा रिएजेंट? देखो सबसे पहले जो एच और ओ वाला रिएजेंट था वो डालो, यहां पर डालो एच वाला रिएजेंट, ठीक है, यहां पे डालो ओ वाला रिएजेंट, ठीक है। उसके बाद किधर गया, दूसरे नंबर पे एच और बी एच वाला रिएजेंट था, तो दूसरे वाले में डालो एच वाला रिएजेंट, तीसरे में डालो, चौथे में डालो बी एच वाला रिएजेंट। अब ऐसे ही दो और डब्बे होंगे जो मैंने बताया कि पॉजिटिव में निगेटिव कंट्रोल होगा, ठीक है। तो पॉजिटिव कंट्रोल वाला डब्बा पॉजिटिव कंट्रोल में, निगेटिव कंट्रोल वाला निगेटिव कंट्रोल, मिक्स कर दो, एप्लीकेटर स्टिक होगा उससे। मिक्स करने के बाद रॉक एंड रोटेट इस तरीके से घुमाओ, और नहीं तो आपके पास रोटेटर है तो उस पर जाके रख दो। एग्जैक्टली दो मिनट के लिए घुमाओ, ठीक है। घुमाने के बाद पहले सबसे पहले आपको क्या ऑब्जर्व करना है, इधर वाला नहीं, सबसे पहले देखो कि पॉजिटिव कंट्रोल में एग्लूटिनेशन शो हुआ है कि नहीं हुआ। यदि शो हुआ है तभी आपका सही होगा टेस्ट। यदि पॉजिटिव कंट्रोल में एग्लूटिनेशन नहीं है, क्योंकि पॉजिटिव में पॉजिटिव आनी चाहिए, निगेटिव में निगेटिव आनी चाहिए, तभी तो हम रिएजेंट की क्वालिटी चेक कर पाएंगे कि सही है कि नहीं है। तो यदि पॉजिटिव कंट्रोल में एग्लूटिनेशन है that means कि रिएजेंट सही है। तब देखो निगेटिव कंट्रोल, निगेटिव कंट्रोल में भी निगेटिव है तो समझो रिएजेंट सही है। कभी ऐसा हो गया कि पॉजिटिव कंट्रोल भी एग्लूटिनेशन है, निगेटिव कंट्रोल में भी एग्लूटिनेशन, मतलब रिएजेंट गलत है। पॉजिटिव में पॉजिटिव और निगेटिव में निगेटिव शो होनी चाहिए। यदि दोनों में है तो समझ लो हमारा टेस्ट सही है। अब आ जाओ इधर, इधर में एग्लूटिनेशन देखो, सपोज that agglutination H में भी है और ओ में भी है, एच और बी एच में नहीं है, ठीक है। कुछ भी हो सकता है, या एच में भी हो सकता है, बी एच में भी हो सकता है, ओ और एच में ना हो, किसी में भी रिएक्शन हो सकता है, ठीक है। तो सपोज that हम, मैं मान के चल रहा हूं कि इन दोनों में नहीं है, इन दोनों में है। अब जिसमें एग्लूटिनेशन आया उसी का फर्दर टाइटर बनाएंगे, उसी का फर्दर डाइल्यूशन करेंगे। क्लियर है सर? तो अब हमारे पास पॉजिटिव क्या शो कर दिया बच्चे, हमारे पास पॉजिटिविटी में आ गया है सर, हमारे पास पॉजिटिव हो गया typhi O and typhi H, ये दोनों जो है हमारे पास एग्लूटिनेशन शो किया, इसलिए पॉजिटिव है, ये दोनों नेगेटिव है। अगर इन दोनों में भी पॉजिटिव शो करता है चारों में, तो फिर चारों का हम लोग लगाते हैं टाइटर। अब टाइटर लगाते कैसे हैं, पहले टेस्ट ट्यूब मेथड से आपको बताता हूँ। अब हम लोग इसको टाइटर लगाएंगे। टाइटर मतलब कि उसका इन्फेक्शन कितना सीवियर है, उसी के अकॉर्डिंग उसको एंटीबायोटिक देना। टाइटर में सबसे पहले टेस्ट ट्यूब मेथड से बताते हैं, ठीक है, ठीक। कम से कम टेस्ट ट्यूब मेथड से जो है आपको कौन कौन सा टाइटर लगाना है सर, ओ और एच, या ऐसा कह सकते हैं एच और ओ दोनों को, उल्टा मत लिखो, सीधा ही लिखो, एच एंड ओ दोनों की टाइटर लगानी है। तो एटलीस्ट एक की टाइटर लगाने के लिए पांच टेस्ट ट्यूब की नीड आपको पड़ेगी। पहले टेस्ट ट्यूब मेथड से बता रहा हूं, फिर बता दूंगा स्लाइड से। कितना आपको जरूरत पड़ना है, पांच। और सही से बन जाओ। कितना टेस्ट ट्यूब आपको चाहिए, पांच टेस्ट ट्यूब चाहिए। मैं थोड़ा छोटा छोटा बनाता हूँ, टेढ़ा लंगड़ा बने तो भी चलेगा, है ना, मान के चल रहे हैं हम लोग। चार बन गया भाई, ठीक है, यहाँ पांचवा भी बन गया। ये हमने किसके लिए बना दिया, एच के लिए बना दिया। नीचे में ओ के लिए भी बना दो, क्योंकि हमें दोनों के लिए चाहिए ना सर। आप टेस्ट, आप टेस्ट ट्यूब बनाने मत लगना, आप तो लेबोरेटरी में टेस्ट ट्यूब पड़ा हुआ होगा, उसको उठा करके लेना है आपको। टेस्ट ट्यूब जो है नीट एंड क्लीन और स्टेलाइज होनी चाहिए। कितना, एक दो तीन चार पाँच, पाँच हो गया। अब हमें टाइटर लगानी है। ये नीचे वाला हमें किसके लिए है, ओ के लिए। <clears throat> कैसे टाइटर लगाएंगे, टाइटर हमें पांच सीक्वेंस करनी है, आप ज्यादा भी कर सकते हो, एक दो तीन चार पांच, मोस्टली यही आप रिपोर्ट में देखेंगे। आगे भी बढ़ सकते हैं अगर जरूरत पड़ी तो। तीन सौ बीस के आगे सात सौ चालीस दुगना, इसी तरीके से लगाएंगे जैसे अभी बताऊंगा, आगे बढ़ सकते हैं। मिनिमम मैं पांच लेके चल रहा हूं। पहले one is twenty, forty, eighty, one sixty, one three twenty करना है, यही ना। किधर गया भाई? सबसे पहले मुझे बनानी है वन इज टू ट्वेंटी, दूसरे में बनानी है one is to forty. Test tube का मार्किंग आप कर सकते हो, टेस्ट ट्यूब नंबर वन हो गया, टू हो गया, थ्री है, फोर है, फाइव है। नीचे में भी वैसे ही कर सकते हो, वन है, टू है, थ्री है, फोर है, फाइव है। देखिए एक्यूरेसी और क्वालिटी कंट्रोल हमेशा मेंटेन करो लेबोरेटरी में, तभी आप बढ़िया रिपोर्ट दे सकते हो। Then हमें बनाना है वन इज टू एट्टी का, उसके बाद हमें बनाना है वन इज टू सिक्सटी का, उसके बाद हमें बनाना है वन इज टू थ्री ट्वेंटी का।
तो सबसे पहले हमें बनाएंगे वन इज टू ट्वेंटी का ratio, test tube number one dilution. ठीक है, अभी हमें क्या बनानी है सर? डाइल्यूशन बनानी है। ऑलराइट, डाइल्यूशन का क्लास बड़ा ही डिटेल में आप लोगों को पढ़ाया हूं, हर एक प्रकार का डाइल्यूशन बनाना। चलो आज एक बार फिर रिवाइज हो जाएगा। सबसे पहले हमें क्या बनानी है? वन इज टू ट्वेंटी का डाइल्यूशन बनानी है सर, बट हमें पता नहीं है कैसे बनाएंगे। अब हमारे पास सीरम तो है, डाइल्यूशन बनाने के लिए क्या क्या नीड होगा? सीरम और नॉर्मल सलाइन की क्या क्या नीड होगा सर? सीरम जो सैंपल है, क्योंकि सैंपल में सीरम ही तो एंटीबॉडी डिटेक्ट करेंगे, एच और ए एंटी एच और ओ एंटीबॉडी ही तो डिटेक्ट कर रहे हैं, क्यों जी सर? एंटीबॉडी ही तो डिटेक्ट किया जा रहा है। तो सीरम हमें लेनी होगी और दूसरा हमें नॉर्मल सलाइन लेनी होगी। क्या लेना होगा? नॉर्मल सलाइन, एनएस जिसको हम लोग बोलते हैं, क्या बोलते हैं? एनएस, आइसोटोनिक नॉर्मल सलाइन। दोनों को बनाएंगे। अब अननोन है दोनों, कितना कितना लेंगे तब वन ट्वेंटी एस रेशियो बन जाएगा। तो सबसे पहले जो स्मॉल अमाउंट में क्वांटिटी होती है उसको लेते हैं। सबसे पहले क्या लेना है हमें? सीरम लेंगे। तो आपके पास जैसा सीरम है जिस अमाउंट में उस अमाउंट में ले सकते हैं। आप दस माइक्रोलीटर भी ले सकते बना सकते हैं, आप पचास माइक्रोलीटर लेकर भी बना सकते हैं, आप सौ माइक्रोलीटर लेकर भी बना सकते हैं। ठीक है, मैं फिलहाल आपको पचास माइक्रोलीटर सीरम लेकर बना देता हूं। ठीक है, जैसे पचास का बनाएंगे वैसे ही सौ का भी बना सकते हैं, एक हजार का भी, कितनों का बना सकते हैं। तो सपोज that हमने कितना सैंपल ले लिया, सॉरी हमने सैंपल सीरम हमने कितना ले लिया, फिफ्टी माइक्रोलीटर ले लिया। ठीक, बनाना कितना है? वन is to twenty ratio, यानी एक पार्ट हमने जो है वो फिफ्टी माइक्रोलीटर ले लिया और टोटल पार्ट जो है वो होना चाहिए बीस पार्ट। तो हमारे पास एक पार्ट कितना है, वन पार्ट हमारे पास कितना हो गया सर? देखो डाइल्यूशन कैसे बनाते हैं। वन पार्ट हमारे पास कितना है, पचास माइक्रोलीटर। चूंकि वन पार्ट हमारे पास इतना है और हमें टोटल बनाना कितना, वन इज टू ट्वेंटी, यानी ट्वेंटी पार्ट हमें जो है वो टोटल बनानी है। ठीक है, तो ट्वेंटी पार्ट बनाने के लिए क्या करेंगे, पचास इंटू ट्वेंटी से मल्टीप्लाई कर देंगे, कितना हो जाएगा, पांच दूना दस, एक दो तीन, थाउजेंड माइक्रोलीटर हो जाएगा। तो thousand microlitre twenty part total part हो गया और एक पार्ट पचास था, तो हमें निकालना कितना है, उन्नीस पार्ट, यानी नॉर्मल सलाइन होगा उन्नीस पार्ट। एक पार्ट तो सीरम हो गया, उन्नीस पार्ट हो जाएगा नॉर्मल सलाइन, उन्नीस और एक दोनों मिलकर हो जाएगा बीस पार्ट, तब वन एस टू ट्वेंटी बनेगा। वैसे ही वन एस टू फोर्टी में हो जाएगा, एक पार्ट हो जाएगा नॉर्मल <coughs> सीरम और उनचालीस पार्ट हो जाएगा नॉर्मल सलाइन, तब वन एस टू फोर्टी बनेगा। वैसे ही वन एस टू एट्टी में एक पार्ट सीरम और उन्यासी सेवेंटी नाइन पार्ट हो जाएगा नॉर्मल सलाइन, सब में वैसे ही डाइल्यूशन बनता है, है ना।
तो 20 पार्ट जो है ये कितना हो गया, टोटल कितना हो गया सर, ये तो 20 पार्ट हो गया और एक पार्ट है 50 माइक्रोलीटर, तो 19 पार्ट कैसे निकलेगा, 20 में से एक घटा दो 19 हो जाएगा। तो 20 पार्ट हमारा 1000 है और 19 पार्ट हमारा कितना है सर, सॉरी एक पार्ट कितना है हमारा 50 माइक्रोलीटर है। इसको माइनस कर दो, कितना हो गया 950 माइक्रोलीटर, यानी 950 माइक्रोलीटर कितना हो गया, ये हो गया 19 पार्ट, 19 पार्ट। ऐसे ही डाइल्यूशन बनाया जाता है। यदि आप 950 माइक्रोलीटर नॉर्मल सलाइन ऐड करते हैं और उसमें 50 माइक्रोलीटर सीरम ऐड करते हैं, नॉर्मल सलाइन यहाँ पर कितना आपको लेना पड़ेगा, यहाँ आपको 950 माइक्रोलीटर लेना पड़ेगा, ऐड करते हैं तो उसका डाइल्यूशन 1:20 रेशियो का हो जाएगा। नहीं होगा, देख लेते हैं एक बार चेक कर लेते हैं। हमने कितना लिया, 950 माइक्रोलीटर लिया, 950 माइक्रोलीटर हमने लिया है नॉर्मल सलाइन और 50 माइक्रोलीटर हमने लिया है, 50 माइक्रोलीटर हमने लिया है सीरम। टोटल हमारा बन गया है 1000 माइक्रोलीटर। ठीक है, 1000 माइक्रोलीटर को एक पार्ट से डिवाइड कर दो, 50 से डिवाइड कर दो, कितना हो जाएगा, पांच दूना दस, पचास दूना सौ, एक, एकम एक आ गया, बीस बटे एक कितना आया, बीस बटे एक, सॉरी बीस बटे एक बन गया वन इज टू ट्वेंटी। यही तो बना रहे थे वन इज टू ट्वेंटी का रेशियो। इसको 100 माइक्रोलीटर लेकर भी बना सकते हो वन इज टू ट्वेंटी का। कैसे बन जाएगा, उसमें दोनों की क्वांटिटी बढ़ जाएगी। जैसे यहाँ पर एक रफली और एक बता देता हूँ, शायद कंफ्यूजन ना रहे आप लोगों को, इसलिए। फर्स्ट पार्ट क्या आपने लेना है, फर्स्ट पार्ट हमें लेनी है सीरम। सीरम सपोज that हम 100 माइक्रोलीटर ले रहे हैं, 10 माइक्रोलीटर लेकर भी बना सकते हो, मैं 100 वाला बता देता हूँ फिर एक बार। तो आप बनाने कितना है, वन is to twenty ratio बनाना है, तो एक पार्ट हमारा 100 है, ठीक है, तो 20 पार्ट कितना हो जाएगा, 20 से मल्टीप्लाई कर दो, कितना हो जाएगा, 2000 माइक्रोलीटर हो जाएगा। ये कितना हो गया सर, ये हो गया हमारा 20 पार्ट, ठीक। 19 पार्ट अब ढूंढना है, तो 2000 माइक्रोलीटर में से 100 माइक्रोलीटर जो है वो माइनस कर दो, तो कितना हो जाएगा, 1900 माइक्रोलीटर हो जाएगा। यानी 1900 माइक्रोलीटर नॉर्मल सलाइन और 100 माइक्रोलीटर सीरम लोगे तब भी वन इज टू ट्वेंटी का ही रेशियो बनेगा। यहाँ ये ले रहे थे तभी वन इज टू ट्वेंटी का ही बन रहा था। कैसे होगा इसको भी आप चेक करके एक बार देख लो। टोटल वॉल्यूम आपने कितना लिया, 2000 माइक्रोलीटर, 20 पार्ट कितना है 2000, और फर्स्ट पार्ट कितना था 100 माइक्रोलीटर था, तो 100 से डिवाइड करो, एक दो एक दो आ गया बीस बटा एक, वन इज टू ट्वेंटी ratio. किसी को भी बना सकते हो आप, ठीक। फिलहाल मैं जो बना रहा हूं बच्चे सॉरी, फिलहाल जो मैं बनाने जा रहा हूं वो यही वाला 50 और 950 का, कम क्वांटिटी है, कहाँ ज्यादा लेते चलेंगे, झूठ मूठ का नॉर्मल सलाइन खपत होगा। अभी क्या करना है देखिए, अब ये जो फर्स्ट वाला टेस्ट ट्यूब है उसमें आपको क्या डालनी है, 950 माइक्रोलीटर नॉर्मल सलाइन डालनी है। क्या डालनी है सर? एनएस डालनी है 950 माइक्रोलीटर। और सीरम कितनी डालनी है आपको? सीरम डालनी है मुझे 50 माइक्रोलीटर। कितना? 50। ये है सीरम, ठीक है। आपको सीरम 50 माइक्रोलीटर डाल देना, दोनों को डालिए और मिक्स कर दीजिए, ठीक। अब यहाँ पे दो रूल होते हैं, एक तो आपने यहाँ पर वन एस टू ट्वेंटी का कैलकुलेट किया, फिर आप वन एस टू फोर्टी का कैलकुलेट कीजिए, फिर वन एस टू एट्टी का, वन एस टू सिक्सटी का, वन एस टू थ्री ट्वेंटी का, इस तरीके से कैलकुलेट कर करके सब में डालिए। पहला तो एक ए होता है रूल, जिस तरीके से कैलकुलेट किया। दूसरा रूल होता है कि आप सीरियल डाइल्यूशन बना सकते हैं, वो सबसे इजी होता है, उसमें भी रेशियो यही रहेगा। सीरियल डाइल्यूशन कैसे बनाना है, जितना अमाउंट में हमने लिया था नॉर्मल सलाइन 950, सब में इक्वल डाल देंगे। यहाँ पर भी 950 डाल देता हूँ, यहाँ पर भी 950 डाल देता हूँ, यहाँ पर भी 950, सब माइक्रोलीटर में, ठीक है। यहाँ पर भी 950 डाल देता हूँ, ये भी माइक्रोलीटर। यहाँ पर भी 950 डालता हूँ, ये भी माइक्रोलीटर। यहाँ पर भी 950 डालता हूँ, ये भी माइक्रोलीटर। 950 माइक्रोलीटर, 950 माइक्रोलीटर, 950 माइक्रोलीटर डाल दिया। पहले वाले में हमने 50 माइक्रोलीटर सीरम डाला था, इसको हमने इसमें डाल के प्रॉपर मिक्स कर दिया था। अब क्या कीजिए, यहां से 50 माइक्रोलीटर निकाल करके यहां पर डाल दीजिए फिर से, ठीक। इसको भी मिक्स कर दीजिए। अब यहाँ पे बच कितना गया, 950 ही बच गया। वॉल्यूम भी सब में एक हो जाएगा, देख लेना। फिर अगेन इसको मिक्स करके यही वाला जो है 50 माइक्रोलीटर फिर यहाँ डाल दीजिए, इसको भी मिक्स कीजिए, यही वाला 50 माइक्रोलीटर यहाँ पे डाल दीजिए, इसको मिक्स कीजिए, यही वाला 50 माइक्रोलीटर यहाँ पे डाल दीजिए। सेम प्रोसेस इसमें कीजिए। अब ये वाला यहाँ मत ले आना, ये वाला यहाँ मत लाना, क्योंकि दोनों अलग अलग है ना। तो यहाँ पर भी आपको वही करना है, यहाँ पर जो है 50 माइक्रोलीटर सीरम डाल दो, ठीक है। फिर इसको मिक्स करो, फिर इसका वाला इसमें डालो, इसका वाला इसमें डालो, इसका वाला इसमें डालो, इसका वाला इसमें डालो। अब बोलोगे लास्ट वाला में तो ज्यादा बचल है 50 माइक्रोलीटर, तो लास्ट वाला जो है 50 माइक्रोलीटर इसमें भी और इसमें भी, दोनों में क्या है, 50 माइक्रोलीटर डिस्कार्ड कर दो, फेंक दो बाहर, हो गया। अब डाइल्यूशन हमारा परफेक्ट बन गया। अब नेक्स्ट स्टेप आपको क्या करनी है कि जो एंटीसीरा है आपके पास, जैसे एच हम किसका डिटेक्ट कर रहे हैं, एच और ओ का, तो इन सब में जो है एच एंटीसीरा एक ड्रॉप इसमें भी डालो, एक ड्रॉप इसमें भी, एक ड्रॉप इसमें, सब में एच एंटीसीरा एक एक ड्रॉप डाल दो, और इसमें जो है ओ एंटीसीरा एक एक ड्रॉप डाल दो। दोनों को मिक्स करो, मिक्स करके 60 सेकेंड का इंक्यूबेशन करो, ठीक है, एक या दो मिनट कर सकते हो। इंक्यूबेट करने के बाद इनको सेंट्रीफ्यूज करो, सभी टेस्ट ट्यूब को सेंट्रीफ्यूज करने के बाद आप देखो कि एग्लूटिनेशन किस में आ रहा है।
सपोज that हमारे पास एग्लूटिनेशन जो है एक नंबर टेस्ट ट्यूब, दो नंबर टेस्ट ट्यूब और तीन नंबर टेस्ट ट्यूब में आ रहा है, एच वाले में, या चार नंबर टेस्ट ट्यूब, इन चारों में आ रहा है, पांचवें वाले में नहीं आ रहा है, ठीक। और ओ वाले में हमने देखा तो एक नंबर और दो नंबर और तीन नंबर में आ रहा है, चार पांच में नहीं आ रहा है। तो जिसमें एग्लूटिनेशन आ रहा है वो पॉजिटिव हो जाएगा। अब यहां पर ध्यान देने वाली बात है, हमारा किस किस में पॉजिटिव आया, यहां पर रिपोर्टिंग कैसे करेंगे, एच एंड ओ कैसे रिपोर्टिंग करेंगे, यहाँ टाइफी लिखेंगे, यहाँ भी टाइफी लिखेंगे, यहाँ पर भी टाइफी लिखेंगे, आप पैराटाइफी भी लिख सकते हो नीचे वाले में, यहाँ पर भी टाइफी लिखेंगे, ठीक है। यहाँ पे ए एच लिखेंगे और यहाँ पर बी एच लिखेंगे, ठीक है, यहाँ पर बी एच लिख दिए। अब यहाँ पर क्या हम लिखना है, वन इज टू ट्वेंटी का होगा, वन इज टू फोर्टी का रहेगा, वन इज टू सिक्सटी का, सॉरी एट्टी का रहेगा, T Y P H I one is to eighty का रहेगा, यहाँ पर one is to one sixty का रहेगा, यहाँ पे one is to three twenty का रहेगा, ठीक है। सबसे पहले ए एच और B H, A H B H तो सबसे पहले ही निगेटिव आ गया था सर शुरू वाले स्टेप में ही, तो यहाँ पर अपन क्या कर देंगे, ए एच और बी एच वाला ये सब में निगेटिव है, ऐसे मैं कर देता हूँ, ज्यादा more confusion will not be created, ठीक है, ऐसा मैं कर दिया। उसके बाद ऐसे भी कर देता हूँ, बिल्कुल सेपरेट रहेगा, ठीक। क्या था सर, था ये मैटर कि एच और बी एच पहले ही निगेटिव आ गया, सब में निगेटिव ही था, ये तो पॉजिटिव था ही नहीं, शो ही नहीं किया, सबके सब जो है ये निगेटिव शो कर दिया। हमारा पंगा कहाँ पे आया था, एच और ओ में। एच में हमारे कहाँ कहाँ एग्लूटिनेशन शो किया, अभी मैंने बताया कि एक दो तीन चार, चार में शो किया, पांचवें में नहीं किया। तो किस किस में, one is to twenty, one is to forty, one is to eighty, one is to sixty, इन चार में एग्लूटिनेशन शो किया था। किस में, एच में, वन इज टू ट्वेंटी में भी किया, फोर्टी में भी किया, एटी में भी किया, थ्री ट्वेंटी में नहीं किया। हमने देखा ए, ए ओ वाले में, ओ वाले में एक दो तीन में किया था, यानी कि एक दो तीन में कौन सा है, one is to twenty, forty and eighty, उधर दो में नहीं किया था, इन दोनों में हमारा नहीं किया, ठीक है। तो इसका भी वैसे रिपोर्टिंग कर देंगे, इन तीन में पॉजिटिव था, ये दोनों निगेटिव था। अब इसको ये वाला आपका पूरा पार्ट कंप्लीट हो गया, कहाँ गया रिपोर्ट जो मैं तैयार किया था, ये वाला पूरा पार्ट कंप्लीट हो गया। ये क्या था समझा दिया मैंने आपको, ये रिपोर्टिंग कैसे करते हैं ये भी समझा दिया आपने, मैंने आपको। ये क्या है डाइल्यूशन है, ये भी समझा दिया मैंने आपको। एक पार्ट इसमें और रिमेनिंग क्या रह गया कि ये रिपोर्ट कितना सीवियर है कैसे बता सकते हैं, इस बात को समझ लीजिए।
यहाँ पर रिपोर्टिंग क्या मैंने किया है, डाइल्यूशन बढ़ते क्रम में, ठीक है। तो डाइल्यूशन यदि बढ़ते क्रम में है, सबसे पहले यहाँ ध्यान देने वाली बात है, सबसे ज्यादा आपने सीरम कहाँ पे डाला था इस बात को बताओ। सबसे ज्यादा सीरम हमने पहले वाले टेस्ट ट्यूब में डाला था, इसमें भी पहले वाले में। तो जहां पे सबसे ज्यादा सीरम था वहां पर सबसे ज्यादा एंटीबॉडी प्रेजेंट होगा, और इधर आते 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 हमने सीरम की क्वांटिटी कम कर दी, इसमें भी वही हो गया, सीरम की क्वांटिटी कम हो गई। यानी यहाँ वन इज टू सिक्सटी और वन इज टू थ्री ट्वेंटी में तो बहुत ही कम अमाउंट में सीरम डाला था और उसमें भी पॉजिटिव शो कर दिया। तो मतलब क्या है कि बहुत कम अमाउंट सीरम में भी बहुत ज्यादा एंटीबॉडी प्रेजेंट है उसका। यहां तो आ ही सकता है पॉजिटिव नॉर्मली, क्योंकि सीरम ही बहुत ज्यादा था, थोड़ा सा भी एंटीबॉडी होगा तो यहां पॉजिटिव आ जाएगा। लेकिन यहां सीरम की क्वांटिटी बहुत कम थी फिर भी पॉजिटिव आ गया, तो that means कि उसको बहुत ही सीवियर टाइफाइड का इंफेक्शन है। तो यहां पर हम लोग पॉजिटिव और निगेटिव में जो है वन इज टू ट्वेंटी और फोर्टी दोनों को जो है निगेटिव कंसीडर करते हैं। यदि इन दोनों में पॉजिटिव आ रहा है तो उसको निगेटिव मान के ही चलते हैं। और यदि वन इज टू एट्टी में पॉजिटिव आया, यानी इससे थोड़ा कम यहां था सीरम, तो मान के चलेंगे कि उसको माइल्ड इन्फेक्शन है। लेकिन यदि वन इज टू सिक्सटी या वन इज टू थ्री ट्वेंटी या इसके भी आगे वन इज टू सेवन फोर्टी में भी पॉजिटिव आ रहा है, सेवन फोर्टी में तो और थोड़ा सा हो जाएगा सीरम, और उसमें भी एंटीबायोटिक पॉजिटिव आ गया, मतलब इधर से ज्यादा जो है हम लोग हैवी पॉजिटिव मानेंगे और उसको सीवियर इन्फेक्शन है पेशेंट को और उसको इमीडिएटली ट्रीटमेंट की जरूरत है, भर्ती करो हॉस्पिटल। ये था Widal test by test tube method. अब आप लोगों को जो आप लोग सबसे ज्यादा करते हो लैबोरेटरी में वो है स्लाइड मेथड, कि स्लाइड में टाइटर कैसे लगाएंगे और जानेंगे। ये बड़ा इजी है। सबसे पहले वही सेम मेथड यूज कर, वही चीज यूज करेंगे। पहले चेक करो कि पॉजिटिव है कि निगेटिव है। चेक कर लिया, चेक करने में हमें ये दोनों पॉजिटिव शो हुआ, ठीक है। पॉजिटिव शो होने के बाद फिर से अगेन जो है ये वाला स्लाइड ले लो। कौन कौन सा हमारा पॉजिटिव आया सर जी? हमारा पॉजिटिव आया है ओ एंड एच, एक दो तीन चार। कौन कौन सा पॉजिटिव आया है? ओ आया है, एच आया है एंड ओ पॉजिटिव आया, ठीक। सबसे पहले वाले के लिए यहाँ पर टेस्ट ट्यूब में इस तरीके से घेरा लगाया हुआ होगा, मैंने तो काट दिया इस तरीके से, आपको घर बना दिया, इस तरीके से घेरा बना हुआ होगा, ठीक है।
इस घेरे में आप क्या करोगे, सबसे फर्स्ट वन आपको पांच माइक्रोलीटर आपको सीरम डालनी है। यहाँ पे पांच, यहाँ पर दस, यहाँ पर बीस, यहाँ पर चालीस। सेम यहाँ पर भी पांच, दस, बीस एंड चालीस माइक्रोलीटर सीरम डालो। आगे भी बना सकते हैं, अस्सी माइक्रोलीटर वाला भी बना सकते हैं, बनाई तो वन एच टू ट्वेंटी का चला जाएगा उसमें। मैं वन एच टू फोर्टी का ही बनाता हूँ, ठीक है, वन एच टू ट्वेंटी भी बना सकता हूँ, आगे मैं अस्सी माइक्रोलीटर भी ले सकते हैं। ये क्या हमने डाला है, ये हमने सीरम डाला है। अभी आपको क्या करना है, ये स्लाइड ले लीजिए। ये कोई कौन सा स्लाइड है, ये वाला स्लाइड है, ये वाला स्लाइड है, यही वाला स्लाइड हम लोग लेते हैं, ठीक है। ये स्लाइड ले लिया हमने, सभी पे ओ वाले पार्ट में भी, एच वाले पार्ट में भी जो है हमने एक और ओ, ओ लिख दीजिए, एक और एच लिख दीजिए, दोनों में लिख के पांच माइक्रोलीटर, दस, बीस, चालीस माइक्रोलीटर सीरम हमने डाल दिया दोनों में। डालने के बाद ओ साइड वाले में जो है हम लोग अब अगेन क्या डालोगे, एच साइड वाले में आप एच एंटीसीरा डाल दीजिए और ओ साइड वाले में आप ओ एंटीसीरा डाल दीजिए, ठीक है। एंटीसीरा डालने के बाद इस सबको एप्लीकेटर स्टिक से मिक्स कर दीजिए। मिक्स करने के बाद आप रख दीजिए मिक्सर पे एक से दो मिनट के लिए, उसको रोटेट, दो मिनट के लिए एटलीस्ट रोटेट कीजिए। दो मिनट रोटेट करने के बाद एग्लूटिनेशन चेक कीजिए कि किसमें एग्लूटिनेशन शो हुआ है। जिसमें एग्लूटिनेशन शो हुआ होगा उसके रिगार्डिंग आप उसको रिपोर्ट देंगे। रिपोर्टिंग इसमें कैसे किया जाता है, इसमें रिपोर्टिंग जो है इनवर्सली यानी रिवर्सली किया जाता है। कैसे किया जाता है, यहां से स्टार्ट करेंगे। यहां पर जो बना हुआ होगा सर, जहां फोर्टी लिखा हुआ होगा उसको हम लोग कंसिडर करते हैं one is to forty ratio. Reverse आते जाइए, यहाँ पर जो है वो one is to eighty ratio है, यहाँ पर जो है one is to one sixty ratio है, और यहाँ पांच माइक्रोमीटर वाले में जो one is to three sixty ratio में। आगे भी और बना सकते हैं, अगर यहाँ चालीस माइक्रोलीटर सीरम लिया था, यहाँ अस्सी माइक्रोलीटर सीरम ले लेंगे तो one is to twenty ratio हो जाएगा। यहाँ पांच माइक्रोलीटर सीरम लिए थे, इधर ढाई माइक्रोलीटर सीरम ले लेंगे तो वन इज टू सात सौ बीस रेशियो हो जाएगा। <coughs> ये एक स्टैंडर्ड रेशियो मान के बनाया गया। तो जिस जिस भी स्लाइड में पॉजिटिव आया होगा, सपोज दैट ए दोनों में पॉजिटिव आया तो one is to eighty and one is to sixty आप उसको रिपोर्ट कर देंगे। ए स्लाइड मेथड से इसको बनाया जाता है और इस प्रकार से टाइटर बना के दिया जाता है। होप सो आपको समझ में आया होगा। और it is all about the laboratory diagnosis of the salmonella typhi. इसमें आपको huge detail of Widal test मिला होगा। होप सो हमने सब कुछ कवर करने की कोशिश की है। उसके बाद भी यदि आपको कोई कंफ्यूजन बचता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप क्वेरीज अपना पूछ सकते हैं, कंफ्यूजन पूछ सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं नए क्लास में नए टॉपिक के साथ। Thank you, thank you so much.